यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को कर ले सेलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
वित्त विभाग ने जीरो बेस बजटिंग के संबंध में बजट नियंत्रण अधिकारियों को दिए दिशा निर्देश, समस्त कर्मचारियों के लिए बड़ा अपडेट। मध्य प्रदेश के समस्त कर्मचारियों के लिए बड़ा अपडेट जाने। वित्त वर्ष 2025-26 के बजट की तैयारियाँ शुरू, अगली अवधि के लिए बजट को शून्य मानकर शुरू करें तैयारी। वित्त विभाग ने जीरो बेस बजटिंग के संबंध में बजट नियंत्रण अधिकारियों को दिए दिशा निर्देश। भोपाल, राज्य शासन ने बजट निर्माण की नवाचारी पहल करते हुए वित्तीय वर्ष 2025-26 का बजट अनुमान शून्य आधार बजटिंग, जीरो बेस बजटिंग प्रक्रिया के आधार पर तैयार करने के निर्देश दिए हैं। बजट नियंत्रण अधिकारियों को जारी निर्देशों में विभागों को वर्तमान में चल सभी योजनाओं, नई योजनाओं के मूल्यांकन एवं विश्लेषण सूक्ष्मता से करने के लिए कहा गया है। निर्देशों में कहा गया है कि वित्तीय वर्ष 2024-25 में विधानसभा के बजट सत्र में वित्तीय वर्ष 2025-26 का बजट प्रस्तुत किया जाना है। शासन के समस्त विभाग संलग्न दिशा निर्देशों का सूक्ष्मता से अध्ययन कर बजट प्रस्ताव आईएफएमआईएस में समय सीमा में तैयार कर वित्त विभाग को भेजें। वित्त विभाग के अधिकारियों का कहना है कि शून्य आधारित बजट में बजट अनुमान शून्य से शुरू किए जाते हैं। शून्य आधारित बजट में गत वर्षों के व्यय संबंधी आंकड़ों को कोई महत्व नहीं दिया जाता है। इस प्रणाली में कार्य इस आधार पर शुरू किया जाता है कि अगली अवधि के लिए बजट शून्य है। शून्य आधार बजटिंग प्रक्रिया के अंतर्गत विभाग द्वारा ऐसी योजनाओं को चिन्हांकित किया जा सकेगा जो वर्तमान में अपनी उपयोगिता वो चुकी हैं और जिन्हें समाप्त किया जा सकता हो। वित्त विभाग ने बजट नियंत्रण अधिकारियों को दिए निर्देश। वित्तीय वर्ष 2024-25 की बजट गतिविधियों एवं वित्तीय वर्ष 2025-26 के बजट अनुमान की तैयारी का बजट कार्यक्रम जारी कर दिया गया है।
कि रेल की सुविधा जब तक
प्रशासकीय विभागों द्वारा वित्तीय वर्ष 2025-26 के बजट अनुमान के प्रस्ताव को आईएफएमआईएस में भरा जाकर वित्त विभाग 31 अक्टूबर तक प्राप्त करें।
तब तक विकास का विकास के लिए आज
वित्तीय वर्ष 2025-26 में नई योजना के प्रस्ताव वित्त विभाग द्वारा 5 दिसंबर तक प्राप्त किए जाएं।
विकास के जो पैमाने
प्राप्तियों एवं व्यय के बजट के प्रस्तावों पर विभागीय अधिकारियों, विभागाध्यक्ष एवं उप सचिव के साथ 1 नवंबर से 15 दिसंबर तक चर्चा की जाए।
अच्छे से इकोनॉमिक कॉरिडोर
विभागों से एफआरबीएम के तहत प्रस्तुत होने वाले विवरण की जानकारी 1 जनवरी 2025 तक प्राप्त की जाए।
खंडवा।
प्राप्तियों व व्यय के बजट के प्रस्तावों पर विभागीय अधिकारियों, प्रमुख सचिव, सचिव के साथ 23 दिसंबर से 15 जनवरी तक चर्चा होगी। वित्त विभाग के भारसाधक उप मुख्यमंत्री द्वारा अन्य विभागों के मंत्रियों के साथ बजट प्रस्तावों पर 27 जनवरी से 30 जनवरी तक चर्चा होगी। वित्त विभाग के उप मुख्यमंत्री के बजट भाषण के लिए सभी विभागों से 15 जनवरी 2025 तक जानकारी प्राप्त करें। वित्त विभाग ने सभी विभागों को तैयारी करने के दिए दिशा निर्देश। शून्य आधार पर बनेगा मप्र का बजट, एक एक योजना का होगा मूल्यांकन।
मध्य प्रदेश की डा. मोहन यादव सरकार ने वर्ष 2025-26 के लिए बजट की तैयारियाँ शुरू कर दी है। इस बार बजट अलग तरह से शून्य आधार पर तैयार होगा, यानी एक एक योजना और कार्यक्रम का विभागों की मूल्यांकन एवं विश्लेषण करना होगा। ये बताना होगा कि वे योजना या कार्यक्रम क्यों जारी रखना चाहते हैं, इससे क्या प्राप्त होगा, जो बजट मांग रहे हैं उसकी गणना का आधार क्या है और पहले जो बजट मिला उससे क्या लाभ हुआ।
हज़ार अभिलेख दुरुस्ती छब्बीस अंतिम के अट्ठासी
वित्त विभाग ने सभी विभागों के बजट नियंत्रण अधिकारियों को आगामी बजट की तैयारी के लिए दिशा-निर्देश जारी कर दिए हैं।
मध्य प्रदेश किया गया है।
वित्त विभाग के अधिकारियों का कहना है कि शून्य आधारित बजट में बजट अनुमान शून्य से प्रारंभ किए जाते हैं। शून्य आधारित बजट में गत वर्षों के व्यय संबंधी आंकड़ों को कोई महत्व नहीं दिया जाता है।
उमरिया, खरगोन, गुना,
इस प्रणाली में कार्य इस आधार पर शुरू किया जाता है कि अगली अवधि के लिए बजट शून्य है।
दमोह प्रमुख
प्रशासकीय विभाग द्वारा विभाग में चल रहे कार्यक्रमों और गतिविधियों की योजनावार समीक्षा होगी।
अमले ने
विभाग को पिछले वर्षों के व्यय का संदर्भ के साथ साथ ये भी स्पष्ट करना होगा कि प्रस्तावित किए जा रहे बजट अनुमान का आधार क्या है।
में
इससे वर्तमान योजनाओं, कार्यक्रमों या गतिविधियों के वित्त पोषण और प्रदर्शन स्तरों की व्यवस्थित समीक्षा और औचित्य पर ध्यान केंद्रित करके संसाधनों को पुनः आवंटित किया जा सकेगा। साथ ही योजनाओं, कार्यक्रमों की प्राथमिकता भी निर्धारित होगी। 31 अक्टूबर विभागों को प्रस्ताव वित्त विभाग को ऑनलाइन भेजने होंगे। नई योजनाओं के प्रस्ताव 5 दिसंबर तक स्वीकार किए जाएँगे। 23 दिसंबर से 15 जनवरी तक प्रमुख सचिव स्तरीय चर्चा होगी। 27 से 30 जनवरी तक मंत्रियों संग उप मुख्यमंत्री वित्त जगदीश देवड़ा चर्चा करेंगे। राहत की खबर 26 को मिलेगी नियुक्ति, एमआईसी तक पहुँची फाइल। भोपाल नगर निगम के मृतक कर्मचारियों के 26 परिजनों को अनुकंपा नियुक्ति मिलने जा रही है। लंबे समय से अटकी फाइल एमआईसी पहुँच गई है, जहाँ से मंजूरी मिलते ही महापौर मालती राय कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र देंगी। करीब दो दो साल से चक्कर काट रहे मृतकों के परिजनों के प्रकरण हाल ही में स्वीकृत हुए थे। जब फाइल बनी तो अधिकारियों ने अड़ंगा लगाने का भी प्रयास किया, लेकिन कमिश्नर हरेंद्र नारायण और महापौर मालती राय ने फाइल आगे बढ़वाई। तब कहीं जाकर यह फाइल एमआईसी तक पहुँची है। दरअसल नगर निगम में पदों की कमी है, इसलिए सभी को चतुर्थ श्रेणी में लेकर सिर्फ सफाई संरक्षक बनाया जा रहा है, लेकिन इन पदों पर भी नियुक्ति पाना परेशानी का कारण बन रही है। हाल ही में निगम ने करीब 26 निगम के मृतक कर्मचारियों के परिजनों को अनुकंपा देने की नगर पालिक निगम ने प्रक्रिया पूरी कर ली, लेकिन समिति में फाइल अटक गई। तत्कालीन जीएडी की अपर आयुक्त टीना यादव ने अनुकंपा नियुक्ति समिति में शामिल अधिकारियों को 26 जून को बुलाया था ताकि समिति में चर्चा कर सके, लेकिन एक भी अधिकारी उपस्थित नहीं हुआ। फिर दोबारा 9 जुलाई को समिति की बैठक बुलाई गई। इसके बाद जीएडी का प्रभार नवागत अपर आयुक्त वरुण अवस्थी को दे दिया गया। तब से ही फाइल उलझी थी।
नियुक्ति उपायुक्त ने प्राथमिकता पर लिया, तब आगे बढ़ी फाइल। हाल ही में जीएडी के तत्कालीन उपायुक्त योगेंद्र सिंह पटेल का ट्रांसफर हो गया। इसके बाद चंचलेश गिरहरे को जीएडी का प्रभारी उपायुक्त बनाया गया। प्रभार संभालते ही उन्होंने प्राथमिकता पर अनुकंपा नियुक्ति की फाइल आगे बढ़ाई, लेकिन एसी सुबोध जैन ने साइन नहीं किए और बिना साइन किए ही विदेश चले गए। तब लिंक ऑफिसर के रूप में एसी संतोष गुप्ता ने फाइल पर साइन किए और फाइल कमिश्नर से होते हुए एमआईसी तक पहुंची। अब एमआईसी से संकल्प लगना बाकी है। अधिकारियों को दिए थे निर्देश। जल्द ही निगम के मृतक कर्मचारियों के 26 परिजनों को महापौर मालती राय नियुक्ति पत्र देगी। इस संबंध में उन्होंने समीक्षा बैठक में अधिकारियों को निर्देश दिए थे। हालांकि अभी 70 मृतक कर्मचारियों के परिजनों को भी अनुकंपा दिए जाना है, लेकिन निगम में पदों की कमी है, इसलिए पुराने 26 प्रकरणों को पहले नियुक्ति मिल रही है। इसके बाद बाकी को भी जल्द ही नियुक्ति मिलेगी।